गुड मॉर्निंग, नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल JOB ALERT में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों SBI PO PRE 2020 को टारगेट करते हुए अपन ने जो QUANTITATIVE APTITUDE की क्लासेस शुरू की थी उसकी आज क्लास नंबर 17 है। दोस्तों टॉपिक है अपना PERCENTAGE का, और PERCENTAGE टॉपिक का दोस्तों पार्ट 4 है। PERCENTAGE टॉपिक का दोस्तों अपन इससे पहले पार्ट 1, पार्ट 2 और पार्ट 3 कर चुके हैं। आज अपना पार्ट 4 है। दोस्तों यदि अभी तक आपने इस, इसके PERCENTAGE के पार्ट 1, पार्ट 2 और पार्ट 3 यदि नहीं देखे हैं तो आप इस चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर SBI PO PRE 2020 के नाम से प्लेलिस्ट है, वहाँ जाकर आप PERCENTAGE के पिछले वाले वीडियो जरूर देखिए तो आपको, ताकि आपको आसानी से समझ में आ सके। और दोस्तों इसी के साथ आपसे रिक्वेस्ट भी करना चाहूँगा कि यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है उसको दबाकर इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि हमें भी मोटिवेशन मिलता रहे। दोस्तों आज का अपना पहला क्वेश्चन है कि रमन को एक परीक्षा में 456 अंक मिले, उसी परीक्षा में सीता को चौवन परसेंट चौवन परसेंट अंक मिले जो रमन से 24 अंक कम है। परीक्षा में न्यूनतम पासिंग अंक 44% है, तो रमन को न्यूनतम पासिंग अंक से कितने अंक अधिक मिले? तो दोस्तों सबसे पहले तो ज़रूरी क्या होता है कि जो क्वेश्चन दिया हुआ होता है तो वो क्वेश्चन आपको समझ में आना चाहिए कि क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है कि जो रमन है, रमन को मैं यहाँ पे आर से लिख रहा हूँ, जो रमन है उसको कितने अंक मिले एग्जाम में, रमन को अंक मिले 456, क्लियर है। और सेम परीक्षा में सीता, जिसको मैं एस से लिख रहा हूँ, सीता को कितने अंक मिले दोस्तों, 54% अंक। तो कहने का मतलब जो रमन के अंक है वो तो 456 अंकों में दिखा रखे हैं और जो सीता के अंक है उनको PERCENTAGE में दिखा रखा है। लेकिन यह भी बता गए, बताया गया है कि जो सीता को अंक मिले हैं 54% वो रमन, रमन से 24 अंक कम है। तो 456 से 24 यदि माइनस करेंगे तो वो कितना होगा, वो 54% होना चाहिए। तो दोस्तों क्या करना है अपन को, 456 में से अपन को 24 कम करना है और वो कितने के इजिकल टू होना चाहिए, वो 54% के बराबर होना चाहिए। क्योंकि जो सीता को अंक मिले है 54% और जो रमन को अंक मिले है 456, तो वो 456 में से 24 कम है सीता के अंक। तो दोस्तों ये यदि अपन इसमें से 456 में से चौबीस, चौबीस माइनस करते हैं तो ये आता अपने पास में 432। तो कहने का तात्पर्य ये हुआ दोस्तों कि जो 54% है, 54% की वैल्यू हो गई अपने पास में 432। क्लियर है यहाँ तक?
चौवन परसेंट की वैल्यू हो गई अपने पास में चार सौ बत्तीस। तो एक परसेंट की वैल्यू निकालने के लिए क्या करेंगे दोस्तों, अपन एक परसेंट की वैल्यू निकालने के अपन चार सौ बत्तीस में अपन चौवन से डिवाइड करेंगे। तो चौवन से मैं इसको डिवाइड करता हूं तो छः से मैंने इसको डिवाइड किया, सात छः बयालीस, छः दूनी बारह, छः से इसको डिवाइड किया नौ, नौ से इसको डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा। तो यहाँ का तात्पर्य क्या हुआ दोस्तों कि एक परसेंट की वैल्यू कितनी आई अपने पास में, आठ। तो PERCENTAGE दोस्तों टोटल कितना होता है, PERCENTAGE दोस्तों टोटल सौ होता है, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू आ जाएगी अपने पास में आठ सौ। एक को सौ से गुणा किया तो आठ सौ सौ से गुणा कर दिया। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि जो एग्जाम था उसके टोटल अंक कितने हैं, उसके टोटल अंक है दोस्तों आठ सौ। उसके टोटल अंक कितने हैं, आठ सौ है। अब पूछ क्या रहा है अपन से, अपन से बोल रहा है कि परीक्षा में न्यूनतम पासिंग मार्क चौंतीस परसेंट है। पास होने के लिए कितने अंक चाहिए, पास होने के लिए चौंतीस प्रतिशत अंक चाहिए। क्लियर है। और टोटल अपने पास में कितना था दोस्तों, आठ सौ था। तो आठ सौ का चौंतीस परसेंट अपन निकालेंगे तो आठ सौ आठ से इस चौंतीस को मल्टीप्लाई कर देता हूं तो आठ सौ बत्तीस तीन आठ तीन चौबीस और तीन सत्ताईस, दो सौ बहत्तर। तो कहने का मतलब हुआ पास होने के लिए एग्जाम में, इस एग्जाम में पास होने के लिए आपको चौंतीस परसेंट अंक चाहिए, जो कि कितने हैं, चौंतीस परसेंट दो सौ बहत्तर है। अब पूछ क्या रहा है कि रमन को न्यूनतम पासिंग अंक से कितने अंक अधिक मिले। रमन को मिले थे दोस्तों चार सौ छप्पन अंक और पास होने के लिए कितना चाहिए दोस्तों, चार सौ बहत्तर अंक। तो जो ये चार सौ छप्पन अंक है जो रमन को मिले थे वो दो सौ बहत्तर से कितना ज़्यादा है, यह यहाँ पे पूछा गया है। तो चार सौ छप्पन में से दो सौ बहत्तर को अपन को माइनस करना है। तो यदि अपन ये माइनस करते हैं तो ये माइनस करेंगे तो अपने पास में आ जाएगा छः में से दो माइनस किया चार, पाँच में से सात जाता नहीं तो ये हो जाएगा आठ और ये एक, एक सौ चौरासी। कौन से ऑप्शन में एक सौ चौरासी, ऑप्शन नंबर डी में है। तो ऑप्शन नंबर डी को आपको टिक करना है। ऑप्शन नंबर डी आपके क्वेश्चन का सही आंसर है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब हुआ डी। उम्मीद है कि आपको समझ में आ रहा होगा। दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और अपने साथियों को इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उस, उनको भी इसका बेनिफिट हो सके। इसके बाद में दोस्तों अगला क्वेश्चन है अपना, एक एचआर कंपनी अड़तालीस सौ लोगों को नौकरी पर रखती है। दोस्तों मैंने पहले भी कहा था, अब भी बता रहा हूँ आपको, पहले तो आपको क्या करना है, क्वेश्चन को अच्छे से समझने की कोशिश करनी है। यदि आपको क्वेश्चन समझ में आ जाता है उसके बाद में आपको सोल्व करने की कोशिश करनी है, क्योंकि आप जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते जाओगे तब आपकी स्पीड ऑटोमेटिक बढ़ जाएगी। तो एक एचआर कंपनी अड़तालीस सौ लोगों को नौकरी पर रखती है, जिनमें से पैंतालीस परसेंट पुरुष है और पुरुषों में साठ प्रतिशत पुरुषों में साठ प्रतिशत या तो पच्चीस वर्ष के है या उससे बड़े हैं। एचआर कंपनी में ऐसे कितने पुरुष नौकरी पर है जिनकी आयु पच्चीस वर्ष से कम है? तो दोस्तों दो प्रकार का डाटा यहाँ पर दिया गया है। पहले तो ये बताया गया है कि एक कंपनी है, कोई भी है एचआर कंपनी का नाम, एचआर कंपनी का नाम दिया हुआ है, तो उस कंपनी में अड़तालीस सौ लोग नौकरी पे कर, नौकरी पर काम कर रहे हैं, यानी नौकरी कर रहे हैं। चार हज़ार आठ सौ लोग यहाँ पर नौकरी कर रहे हैं। इसमें से ये क्या बता रहा है दोस्तों कि जो 45% है, 45% लोग है वो क्या है, पुरुष है। तो अड़तालीस सौ का 45% लोग क्या है, पुरुष है। फिर ये बता रहा है जो ये 45% पुरुष है, इसमें से 60% या तो 25 साल की उनकी उम्र है या 25 साल से वो बड़े हैं, या तो 25 साल की उनकी उम्र है या वो 25 साल से बड़े हैं। तो आपको ये फाइंड करना है कि 25 साल से कम के एचआर कंपनी में से कितने पुरुष नौकरी पर है जिनकी आयु 25 वर्ष से कम है, तो ये आपको फाइंड करना है। तो सबसे पहले अपन ने देखा कि एचआर कंपनी में टोटल एम्प्लॉय कितने हैं, 4800 इसके अंदर टोटल एम्प्लॉय है। इसमें से जो मेल एम्प्लॉय है, जिनको मैं पुरुष एम्प्लॉय है, जिनको मैं एम से लिख रहा हूँ मेल एम्प्लॉय, वो कितने हैं, मेल एम्प्लॉय इसमें 45% है। तो अपन को क्या करना है, अपन को अड़तालीस चार हज़ार आठ सौ का अपन को पैंतालीस परसेंट फाइंड करना है। तो चार हज़ार आठ सौ का जब अपन पैंतालीस परसेंट फाइंड करेंगे तो अड़त तो पैंतालीस परसेंट अपन को इसका निकालना है। तो इसका अपन पैंतालीस परसेंट निकालेंगे तो ये हो जाएगा अपने पास में अड़तालीस गुणा पैंतालीस। तो इसको अपन यदि मल्टीप्लाई करते हैं तो पैंतालीस नौ छत्तीस। तो दोस्तों ये पेन चला गया था, मैं दोबारा से लिख रहा हूँ यहाँ पे कि अपन को क्या निकालना है, अपन को अड़तालीस सौ का अपन को पैंतालीस परसेंट निकालना है, क्योंकि अड़तालीस सौ टोटल एम्प्लॉय है और पैंतालीस परसेंट है जो मेल एम्प्लॉय है। तो अड़तालीस सौ का पैंतालीस परसेंट यदि अपन निकालेंगे तो अपन को क्या मिल जाएगा, अपन को मिल जाएगा कि मेल एम्प्लॉय कितने हैं। अब पैंतालीस परसेंट निकालने के लिए आपको इजी वे में क्या करना है, इसको दो फैक्टर करने हैं मन की मन ही मन के अंदर कि पचास परसेंट और पाँच परसेंट। तो पचास परसेंट का मतलब इस अड़तालीस सौ का अपन को हाफ करना है। हाफ कितना होता है दोस्तों, अड़तालीस को हाफ चौबीस सौ हो गया, सीधा सीधा हो जाएगा, मौखिक कैलकुलेशन आप कर सकते हो। फिर आपको निकालना है पाँच परसेंट। पाँच परसेंट का मतलब क्या हो गया, इस अड़तालीस सौ का पहले दस परसेंट निकाला, दस परसेंट कितना होता है अड़तालीस सौ का, चार सौ अस्सी, और चार सौ अस्सी का फिर हाफ करेंगे तो कितना हो गया दो सौ चालीस। दो सौ चालीस को इसमें से अपन माइनस कर देंगे क्योंकि पचास परसेंट निकाल रखा है, पचास में से पाँच निकालेंगे तो पैंतालीस परसेंट मिल जाएगा। तो चौबीस सौ में दो सौ चालीस में माइनस करता हूँ तो मेरे को मिलता है दोस्तों इक्कीस सौ साठ। कितना मिला मेरे को, मेरे को मिला दोस्तों इक्कीस सौ साठ। अब इसमें क्या बताया गया है दोस्तों, ये हो गए मेल एम्प्लॉय। अब बोला गया है कि इसमें से साठ परसेंट जो एम्प्लॉय है वो क्या है, पच्चीस वर्ष की उनकी एज है या पच्चीस वर्ष से ज़्यादा की इनकी एज है। तो पूछा गया है कि जिसकी आयु पच्चीस वर्ष से कम है वो कितने हैं, तो वो कितने हैं दोस्तों, चालीस परसेंट है।
भाई 25 वर्ष और 25 वर्ष से ज़्यादा वाले यदि 60 परसेंट है तो 25 वर्ष से कम वाले कितने होंगे? 40 परसेंट। तो दो सौ दो हज़ार एक सौ साठ का अपन को 40 परसेंट निकालना है। तो ये चार से मैं इसको मल्टीप्लाई कर देता हूँ, छः चौकी चौबीस, दो चार दो छः, चार दूनी आठ, आठ सौ चौंसठ। तो कितने एम्प्लॉय ऐसे है जो जिनकी आयु 25 वर्ष से कम है, तो कितने एम्प्लॉय है दोस्तों? आठ सौ चौंसठ एम्प्लॉय है। ऑप्शन नंबर बी को आपको टिक करना है। ऑप्शन नंबर बी जो है वो आपके क्वेश्चन का सही जवाब है। इसके बाद में दोस्तों अपने पास में अगला क्वेश्चन है, एक स्कूल में 2000 विद्यार्थी है जिनमें से 36 परसेंट लड़कियां है। प्रत्येक लड़के की मासिक फीस 480 है और प्रत्येक लड़की की लड़के से 25 परसेंट कम है। लड़कियों और लड़कों की मासिक फीस का योग कितना? तो दोस्तों पहले क्वेश्चन को आप ध्यान से समझिए कि एक स्कूल है, विद्यालय है जिसमें स्टूडेंट्स कितने हैं, 2000 स्टूडेंट है जिसमें बॉयज एंड गर्ल्स शामिल है। इसमें से क्या बता रहा है दोस्तों कि जो गर्ल है, लड़की है, वो कितनी है, लड़कियां जो है वो 36 परसेंट है। अब दोस्तों यदि PERCENTAGE का मतलब होता है छत्तीस, छत्तीस परसेंट है, PERCENTAGE का मतलब हो गया सौ में से। तो दोस्तों यदि सौ की जगह हज़ार होता तो लड़कियां कितनी होती, तीन सौ साठ होती। यहाँ पे दो हज़ार है तो लड़कियां कितनी हो गई दोस्तों, छत्तीस दूनी बहत्तर, सात सौ बीस लड़कियां हो गई। और वही दोस्तों लड़कों की बात करूँ तो यदि छत्तीस परसेंट लड़कियां है तो लड़के कितने हो गए दोस्तों, चौंसठ परसेंट हो गए लड़के। तो दो हज़ार का निकालना है चौंसठ परसेंट, तो चौंसठ चौंसठ एक सौ अट्ठाईस, तो लड़के कितने हो गए दोस्तों, बारह सौ अस्सी। बारह सौ अस्सी यहाँ पर क्या हो गया अपने पास में, लड़कों की संख्या हो गई। तो दोस्तों ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि जो लड़कियां है वो कितनी है, सात सौ बीस है, और जो लड़के हैं वो कितने दोस्तों, वो बारह सौ अस्सी है। सात सौ बीस लड़कियां है, बारह सौ अस्सी लड़के। अब बोला गया है कि जो लड़कियों लड़कों की फीस है, लड़कों की फीस है दोस्तों चार सौ अस्सी रुपये, क्लियर है। और जो लड़कियों की फीस है वो इस 480 से 25 परसेंट कम है। तो 480 से 25 परसेंट कम है, यानी कम 25 परसेंट कम है तो पिचहत्तर परसेंट है। 480 का पिचहत्तर परसेंट है तो 480 का पिचहत्तर परसेंट निकालने के लिए मैं डायरेक्ट करता हूँ तीन बटे चार। यदि समझ में नहीं आ रहा तो PERCENTAGE का पार्ट वन देखिए, वहाँ पे मैंने बताया था तीन बटे चार की वैल्यू का मतलब होता है पिचहत्तर परसेंट। तो इसको यदि अपन कैंसिल कर देते हैं तो ये आ जाएगा अपने पास में बारह तेरह छत्तीस तीन सौ साठ। तो दोस्तों लड़कों की फीस है चार सौ अस्सी, लड़कियों की फीस है तीन सौ साठ। अब पूछा गया कुल कितनी फीस मतलब स्कूल के अंदर आएगी, लड़कों और लड़कियों की फीस का योग अपन को फाइंड करना है। तो दोस्तों लड़कियों की संख्या है सात सौ बीस, फीस है तीन सौ साठ, तो सात सौ बीस को तीन सौ साठ से गुणा करेंगे। और लड़के है बारह सौ अस्सी, फीस है एक लड़के की चार सौ अस्सी, तो इन दोनों को आपस में गुणा करेंगे और फिर इनका प्लस कर देंगे। तो मैं लिखता हूँ दोस्तों अब मैं क्या करूँगा, डायरेक्ट पहले मैं यहाँ पे लिख के आपको समझाता हूँ कि चार सौ अस्सी रुपये फीस है लड़कों की और लड़कों की संख्या है बारह सौ अस्सी, इसके अंदर प्लस करना है। लड़कियों की फीस है दोस्तों तीन सौ साठ रुपये और लड़कियों की संख्या है सात सौ बीस। अब दोस्तों यहाँ ऐसे मत करना आपकी, पहले इनको मल्टीप्लाई करो फिर इसको करो फिर प्लस करो, तब आपको दिक्कत ज़्यादा होगी। <coughs> सॉरी, आपको क्या करना है, हो सके ज़्यादा तक कॉमन लेके सोल्व करने की कोशिश करनी है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, इन दोनों में दो जीरो है, इन दोनों में भी दो जीरो है, तो मैं सौ बाहर कॉमन ले लेता हूँ। और फिर दोस्तों ध्यान से देखिए आप कि ये जो है वो आठ से डिवाइड हो रहा है, छः से डिवाइड हो रहा है, और नौ इंटी बहत्तर ये आठ से हो जाएगा और ये भी छः से डिवाइड हो जाएगा। तो मैं इसके साथ ही क्या करूँगा दोस्तों, आठ से भी आठ भी बाहर ले लूँगा, छः भी बाहर ले लूँगा। समझने की कोशिश करना दोस्तों क्या ट्रिक लगाई है। ट्रिक वैसे कुछ नहीं है, बस समझ का पैर है। यदि थोड़ा सा आपने दिमाग लगा के समझ लिया तो आपको पता लग जाएगा कि अपन लंबी कैलकुलेशन को सरल तरीके से कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ से मैंने सौ, आठ और छः बार ले लिया। तो यदि यहाँ की मैं बात करूँ चार सौ अस्सी गुणा बारह सौ अस्सी की, तो यहाँ से दोनों जीरो मैंने बाहर ले लिए, आठ बाहर लिया है, छः बाहर लिया, तो आठ छः कितना हो गया, अड़तालीस हो गया। अड़तालीस यहाँ बाहर आ गया तो अंदर कितना बच गया दोस्तों, एक सौ अट्ठाईस यहाँ पे शेष रह गया। इसके आगे की बात करूँ दोस्तों तो यहाँ से छः बाहर लिया तो छः बचा, और यहाँ से आठ बाहर लिया तो नौ बचा, तो छः नौ चौवन। तो यहाँ पे कितना बच गया मेरे पास में, चौवन बच गया। अब दोस्तों कैलकुलेशन क्या होगी अपने, सौ गुणा आठ और छः को मल्टीप्लाई कर दिया, आठ छः अड़तालीस और एक सौ अट्ठाईस और एक सौ अट्ठाईस और चौवन को यदि मैं प्लस करता हूँ तो मेरे पास कितना आ जाएगा दोस्तों, एक सौ बयासी मेरे पास आ जाएगा। तो ये हो गया दोस्तों अपने पास में सौ गुणा अड़तालीस गुणा एक सौ बयासी। तो इसको अपन को दोस्तों मल्टीप्लाई करना है। तो एक सौ बयासी को आप यदि अड़तालीस से मल्टीप्लाई कर लो, या फिर पहले ये अपने अपने पास में क्या था, छः और आठ था, तो पहले आप छः से कर लो फिर आप आठ से कर लो, ऐसे भी आप कर सकते हो। यदि छः से मैं मल्टीप्लाई करता हूँ, छः दूनी बारह, एक, आठ छः अड़तालीस, एक उनचास, चार, एक हज़ार बानवे, फिर मैं इसको आठ से मल्टीप्लाई करूँगा तो आठ दूनी सोलह, एक बहत्तर, एक तिहत्तर, आठ, सत्तासी सौ छत्तीस, और ये दो जीरो और लगाना अपन को, तो ये अपने पास में कितना आ गया, सत्तासी छत्तीस डबल जीरो। तो ये कितना हो गया दोस्तों, आठ लाख तिहत्तर हज़ार छः सौ रुपये। टोटल जो फीस होगी वो होगी आठ लाख तिहत्तर हज़ार छः सौ रुपये। कौन से ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर ए में है, तो ऑप्शन नंबर ए को आपको टिक करना है। ऑप्शन नंबर ए आपके क्वेश्चन का सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर चार है दोस्तों अपना, दिनेश की मासिक आय सुरेश की मासिक आय से दो गुनी है। तो दोस्तों दिनेश क्या है, अपन ने डी मान ली, और यदि सुरेश को मैं एस से लिखता हूँ तो ये वो बता क्या रहा है कि दिनेश की जो आय है वो सुरेश की आय से दो गुनी है। कहने का मतलब हुआ दोस्तों, यदि सुरेश की आय एक रुपये है तो दिनेश की आय कितनी होगी, दिनेश की आय होगी दो रुपये, यानी इससे सुरेश की आय से दिनेश की आय डबल है, दो गुनी है। तो यदि सुरेश की आय एक रुपये है तो दिनेश की आय कितनी होगी, दो रुपये होगी। आगे दोस्तों क्वेश्चन है अपना, कि सुरेश की मासिक आय ज्योति की मासिक आय से 20 परसेंट अधिक है। जो ये सुरेश है इसकी जो मासिक आय है वो ज्योति एक और है, इसके अंदर तीन बंदे हैं, तो ज्योति की मासिक आय से ये कितना अधिक है, 20 परसेंट ये अधिक है, 20 परसेंट अधिक है। अब बताया गया है कि जो ज्योति की मासिक आय है वो कितनी है, बाईस हज़ार रुपये। तो अब दोस्तों मैं लिखता हूँ यहाँ पे, सिर्फ मैं पहले सुरेश और ज्योति की बात करता हूँ। ज्योति की मासिक आय अपन को दी हुई है कि ज्योति की जो मासिक आय है वो बाईस हज़ार रुपये है, और स्टेटमेंट अपन को दिया हुआ था कि जो सुरेश की आय है वो इस ज्योति की आय से बीस परसेंट अधिक है। कितनी अधिक है वो, इससे बीस परसेंट अधिक है। सुरेश की मासिक आय ज्योति की मासिक आय से बीस परसेंट अधिक है। तो बाईस हज़ार का दोस्तों अपन बीस परसेंट निकालेंगे तो बाईस हज़ार का बीस परसेंट होता है दोस्तों चौबीस सौ। तो सुरेश की आय दोस्तों कितनी होगी, सुरेश की आय, सुरेश की आय कितनी हो जाएगी दोस्तों, बाईस बाईस हज़ार में अपन को चौबीस सौ प्लस करना पड़ेगा क्योंकि चौबीस सौ ये ज़्यादा है। ज्योति की आय बाईस हज़ार है, बाईस हज़ार से ये चौबीस सौ रुपये ज़्यादा है, तो कितनी आय हो गई दोस्तों, छब्बीस हज़ार चार सौ रुपये। कितनी आय हो गई, छब्बीस हज़ार चार सौ रुपये। तो सुरेश की आय हो गई दोस्तों छब्बीस हज़ार चार सौ रुपये। और दोस्तों दिनेश की आय कितनी थी, सुरेश की आय से यदि सुरेश की आय एक थी तो सुरेश दिनेश की आय डबल थी, दो थी। तो यदि सुरेश की आय छब्बीस हज़ार चार सौ है तो दिनेश की आय कितनी हो जाएगी, तो छब्बीस हज़ार चार सौ का डबल कितना होता है दोस्तों, छब्बीस दूनी बावन, बावन हज़ार आठ सौ रुपये। तो दिनेश की आय हो गई दोस्तों, दिनेश की आय हो गई छब्बीस हज़ार आठ सौ रुपये। ऑप्शन नंबर बी में है बावन हज़ार आठ सौ, तो ऑप्शन नंबर बी को टिक करना है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। इसके बाद में दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच है अपना, एक शहर की आज से एक वर्ष पूर्व एवं दो वर्ष पूर्व की जनसंख्या का अंतर पाँच हजार है। दोस्तों कहने का मतलब ये हुआ, जैसे आज यदि 2020 चल रहा है तो इसके अनुसार बताया गया है कि यदि एक शहर है जिसकी जनगण जनसंख्या है वो 2019 में जो थी और उसकी जनगणना दोस्तों जो 2018 में जो थी, तो 2018 की उसकी जनसंख्या और 2019 की उस जनसंख्या का कितना अंतर है दोस्तों, इन दोनों में, इन दोनों में 5000 का अंतर है। अब आगे क्या बोल रहा है, प्रत्येक वर्ष जनसंख्या में 10% की वृद्धि दर्ज की जाए तो शहर की वर्तमान जनसंख्या कितनी है। तो दोस्तों पहले आप ये बात नोट कीजिए कि एक इन दोनों साल की जनसंख्या के बीच में कितने का अंतर है दोस्तों, 5000 का अंतर है। क्लियर। दूसरी बात आप यह नोट कीजिए दोस्तों कि कितने परसेंट जनसंख्या बढ़ी थी, 10% बढ़ी थी। तो दोस्तों हो ना हो जो 10% बढ़ी वो 5000 ही है, क्योंकि 5000 का डिफरेंस आ रहा है तो जो बढ़ी है वही तो डिफरेंस आएगा। तो 10% के इजिकल टू में कितना हो गया दोस्तों, सीधा सीधा 10% के इजिकल टू में अपन ने कर दिया 5000। एक परसेंट इजिकल टू दोस्तों कितना हो गया, एक परसेंट की वैल्यू हो गई 500, तो PERCENTAGE होता है 100, तो 100 PERCENTAGE की वैल्यू हो गई दोस्तों 50,000। कौन से ऑप्शन को टिक करना है दोस्तों, 50,000 जिस ऑप्शन में उसको टिक कीजिए। ऑप्शन नंबर सी में है 50,000, तो 50,000 हो गई दोस्तों इसकी जनसंख्या। अब दोस्तों ये आंसर आया नहीं है, वैसे मैंने गलत यहाँ पे लिख दिया कि ऑप्शन नंबर सी को टिक कीजिए, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर नहीं है। पहले देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। क्वेश्चन में पूछा गया है कि दर्ज की जाए तो शहर की वर्तमान जनसंख्या, ये जो पचास हजार जनसंख्या, जो ये गलती की है ना, ये आपको नहीं करनी है, आपको ध्यान से देखना है कि क्वेश्चन पूछ क्या रहा है। तो दोस्तों पूछा गया क्वेश्चन, ये पचास हज़ार जो जनसंख्या आई है वो कब की आई है, दो साल पहले की जनसंख्या आई है। कब की आई है ये, दो साल पहले की जनसंख्या आई है। अब अपन को कौन सी जनसंख्या निकालनी है, अपन को वर्तमान जनसंख्या निकालनी है। तो वर्तमान जनसंख्या निकालने के लिए क्या करेंगे, दस परसेंट की वृद्धि हो रही है, दो साल बाद की निकालनी है, तो दस परसेंट की वृद्धि होने पर कितनी हो जाती है, एक सौ दस हो जाती है बट्टे सौ, और दो साल की बात हो रही है तो दो बार अपन इसको एक सौ दस बट्टे सौ करेंगे। जीरो से जीरो ये कैंसिल कर दिया, ये जीरो से ये जीरो कैंसिल, पाँच सौ को गुणा करना है दोस्तों एक सौ इक्कीस से, तो पाँच सौ को एक सौ इक्कीस से गुणा करोगे तो ये हो जाएगा आपके पास में साठ हज़ार पाँच सौ। कितना आ जाएगा, साठ हज़ार पाँच सौ। तो दो साल बाद उस शहर की जो जनसंख्या होगी वो होगी साठ हज़ार पाँच सौ। कौन से ऑप्शन में है ये, ये ऑप्शन बी में है। अब दोस्तों इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी। आपको ऑप्शन नंबर सी को टिक नहीं करना है, सी गलत है, बी सही है। क्वेश्चन को ध्यान से देखना है, वर्तमान जनसंख्या पूछी गई है, वर्तमान जनसंख्या दोस्तों साठ हज़ार पाँच सौ, यदि पहले की जनसंख्या पूछता तब अपना आंसर होता दोस्तों सी पचास हज़ार। इसके बाद में दोस्तों अपना अगला क्वेश्चन है, किसी भिन्न का अंश 20% बढ़ा दिया जाए और हर को 10% घटा दिया जाए तो भिन्न का मूल्य सोलह बटा इक्कीस हो जाता है। तो भिन्न का वास्तविक मूल्य याद कीजिए। इसको दोस्तों सीधा सिंपल तरीके में आपको करना क्या है, अंश और हर, ये आपको पता है कि जो भिन्न होती है वो क्या होती है, अंश, ऊपर वाला अंश होता है और नीचे वाला हर होता है। क्लियर। तो अब ये बोल रहा है आपको कि अंश को कितना बढ़ाया, 20% बढ़ाया, तो 20% बढ़ने पर अंश कितना हो गया दोस्तों, 120 हो गया। 20% बढ़ने पर कितना हो गया, 120 हो गया। और 10 हर को क्या कर रहा है, 10% घटा रहा है, तो हर में 10% घटाएंगे तो दोस्तों 100 में से 10 घटाने पर कितना आ गया, 90 आ गया। तो ये दोस्तों कितनी हो रही है, ये हो रही है दोस्तों सोलह बटे इक्कीस। क्लियर है, सोलह बटे इक्कीस। अब इसको दोस्तों क्या करना है, उस साइड में लेके जाना आपको सेम का सेम, इसको उस साइड में लेके जाना है, वज्र मल्टीप्लाई करते हुए, सेम का सेम नहीं, वज्र मल्टीप्लाई करते हुए, जो नीचे था तो वो ऊपर हो गया, जो ऊपर है वो नीचे हो गया। अब दोस्तों इसको कैंसिल कर देंगे, तो कैंसिल कर दिया मैंने, तीन से कैंसिल करता हूँ तो तीन, इसको कैंसिल करता हूँ चार, चार से इसको करता हूँ चार, इसको चार तीन से करता हूँ सात, तो क्या आ गया अपने पास में चार बटे सात, चार बटे सात अपने क्वेश्चन का सही जवाब है। चार बटे सात ऑप्शन नंबर बी में है, तो ऑप्शन नंबर बी को आपको टिक करना है, ऑप्शन नंबर बी सही जवाब है।
नेक्स्ट है दोस्तों अपना एक निगम चुनाव में दो उम्मीदवारों में से एक जिसे कुल वोट का 30 परसेंट वोट मिला, वह सोलह हज़ार वोटों से हार जाता है। दोस्तों पहली बात मैं आपको बता दूँ, जब ये चुनाव वाली यहाँ पे क्वेश्चन में बात आए, आपके जो क्षेत्र में चुनाव होते हैं उससे ये बिल्कुल डिफरेंट क्वेश्चन होते हैं। थोड़ा सा इसमें फ़र्क ये होता है कि आप बोल सकते हो कि आपके जो चुनाव होते हैं इसमें पाँच बंदों ने हिस्सा लिया या दस बंदों ने हिस्सा लिया, कई कई बार तो पंद्रह बीस बंदे भी कई कई पे खड़े हो जाते हैं, चुनाव में हिस्सा लेते हैं। लेकिन यहाँ जो क्वेश्चन की बात हो रही है, जब तक आपको कहा नहीं जाता तब तक आप उम्मीदवार कितने होने, आपके दो ही आपको उम्मीदवार मिलेंगे। तो दोस्तों ध्यान रखना कि दो ही उम्मीदवार आपके पास होने। अब दोस्तों ये बता रहा है कि एक बंदे को तीस परसेंट वोट मिला, क्लियर है। तो एक बंदे को तीस परसेंट वोट मिला तो दूसरा बंदा उसको कितना मिलेगा, मिला होगा सत्तर परसेंट वोट मिला होगा, जाहिर सी बात है। जो जीता उसको सत्तर परसेंट मिला होगा, जो हारा है उसको तीस परसेंट मिला। अब ये बोल रहा है जो हारा है वो कितने वोट से आ रहा है, सोलह हज़ार वोट से आ रहा है। मतलब इसको सोलह हज़ार वोट कम मिले हैं, या ऐसे बोल सकते हैं जो जीता है उसको सोलह हज़ार वोट ज़्यादा मिले हैं। तो इन दोनों के बीच में कितने का डिफरेंस है दोस्तों, सोलह हज़ार वोट का इन दोनों के बीच में अंतर है। और PERCENTAGE में अंतर कितना है दोस्तों, ये तीस परसेंट है, ये सत्तर परसेंट है। PERCENTAGE में अंतर कितना है, चालीस परसेंट का अंतर है। तो ये चालीस परसेंट की वैल्यू कितनी है दोस्तों, सोलह हज़ार है। आई बात दोस्तों समझ में कि चालीस परसेंट की वैल्यू कितनी है दोस्तों, चालीस परसेंट की वैल्यू है दोस्तों आपके पास में सोलह हज़ार। तो इसको अपन कैंसिल करेंगे तो ये हो जाएगा दोस्तों चार सौ। एक परसेंट की वैल्यू आई है आपके पास में चार सौ, एक परसेंट की वैल्यू आई है चार सौ, तो सौ परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी दोस्तों आपके पास में, सौ परसेंट की वैल्यू हो जाएगी आपके पास में चालीस हज़ार। तो कुल वोटों की संख्या आपको याद करनी थी, तो कुल वोट आपके पास में कितने हैं, चालीस हज़ार आपके पास में कुल वोट है। ऑप्शन नंबर ए को आपको टिक करना है, ऑप्शन नंबर ए आपका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर आठ, पूछा गया आपसे कि किसी भिन्न के अंश को 400 परसेंट बढ़ा दिया जाता है और हर को 500 परसेंट, भिन्न को 400 परसेंट बढ़ाया, हर को 500 परसेंट बढ़ाया, तो नया भिन्न कितना आया, बाईस बट्टे सत्ताईस। तो दोस्तों मैंने कहा था आपको क्या करना होता है कि 400 परसेंट बढ़ा है अंश तो कितना हो गया 500, और हर 500 परसेंट बढ़ाया तो कितना हो गया दोस्तों 600। लेकिन इसको आपको उधर लेके जाके इस बाईस बटा सात को आपको उल्टा, बाईस बटा सात के साथ इसको उल्टा लगाना है, अंश को हर बना देना है, हर को अंश बना देना है, फिर आपको इसको कैंसिल करना है। तीन से मैं काटता हूँ दो, तीन से डिवाइड किया नौ, बाईस चौक चौवालीस, चौवालीस बट्टे पैंतालीस, चौवालीस बट्टे पैंतालीस आपकी भिन्न थी। तो इसका सही जवाब क्या दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए जो है वो इसका आपके आंसर का सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन, क्वेश्चन क्या बता रहा है अपन को? क्वेश्चन बता रहा है दोस्तों, किसी चुनाव में दो उम्मीदवार थे, आठ परसेंट मतदाताओं ने अपना वोट नहीं दिया। तो दोस्तों ध्यान रखना, सौ वोट है आपके पास में, क्लियर है, सौ वोट है। सौ वोट में क्या हुआ दोस्तों, आठ परसेंट लोग थे जिन्होंने वोट नहीं डाला, वोट देने वो नहीं गए, क्लियर है। आगे क्या बताता है, चुनाव जीतने वाले ने कुल वोट का अड़तालीस परसेंट वोट प्राप्त किया। जिसने चुनाव जीता उसको कितना मिला दोस्तों, अड़तालीस परसेंट मिला। और चुनाव जो हारा होगा उसे कितना मिला होगा, आठ परसेंट ने वोट दिया नहीं, जीतने वाले को अड़तालीस मिल गया। तो आठ और अड़तालीस कितना हो गया दोस्तों, छप्पन हो गया। सौ में से छप्पन माइनस किया चौवालीस, तो जीतने वाले को दोस्तों, हारने वाले को कितना मिला दोस्तों, चौवालीस मिला, जीतने वाले को कितना मिला, अड़तालीस मिला। अब क्या बोल रहा है कि चुनाव जीतने वाले ने कुल वोट का अड़तालीस परसेंट वोट प्राप्त कर अपने प्रतिद्वंदी को ग्यारह सौ वोटों से हरा दिया। तो दोस्तों ध्यान देने वाली बात है कि जीतने वाले को अड़तालीस मिले हैं, जीतने वाले को अड़तालीस मिले, हारने वाले को चौवालीस परसेंट मिले, दोनों का अंतर कितना है दोस्तों, दोनों का अंतर है चार परसेंट। और क्वेश्चन के हिसाब से अंतर कितना है दोस्तों, क्वेश्चन के हिसाब से अंतर है ग्यारह सौ। तो चार परसेंट की वैल्यू है दोस्तों आपके पास में ग्यारह सौ रुपये। तो एक की वैल्यू हो गई दोस्तों, एक परसेंट की वैल्यू हो गई अपने पास में दो सौ पिचहत्तर रुपये, एक सॉरी दो सौ पिचहत्तर वोट रुपये की बात नहीं है यहाँ पे, दो सौ पिचहत्तर वैल्यू हो गई एक की। तो सौ की वैल्यू कितनी हो जाएगी दोस्तों, दो जीरो अपन इसके आगे लगा देंगे, सत्ताईस हज़ार पाँच सौ। तो दोस्तों अपन बोल सकते हैं कि जो टोटल वोट है, कुल मतदाता है, कुल मतदाता यहाँ पे पूछा गया है, तो कुल मतदाता कितने हैं, कुल मतदाता दोस्तों सत्ताईस हज़ार पाँच सौ है कुल मतदाता। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अपना क्वेश्चन नंबर दस, पढ़ते हैं, देखिए क्या है क्वेश्चन। एक परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए दो सौ छियानवे अंक चाहिए। कितने अंक चाहिए परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए? दो सौ छियानवे अंक चाहिए। एक छात्र को दो सौ उनसठ अंक मिले। कितने अंक मिले छात्र को? पास होने के लिए दो सौ छियानवे चाहिए थे, लेकिन उसको कितने मिले? उसको दो सौ उनसठ अंक मिले। तो कितने कम पड़ गए दोस्तों? इसको इसमें से माइनस करें तो साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सैंतीस, सैंतीस अंक उसको कब मिले। आगे आ, आगे देखते हैं। और उसे अनुत्तीर्ण घोषित किया गया। उस छात्र को मिले अंक और उत्तीर्णांक में पाँच परसेंट का अंतर है। तो दोस्तों टोटल अंक सॉरी उत्तीर्ण होने के लिए दो सौ छियानवे चाहिए थे, छात्र को कितने मिले? दो सौ उनसठ मिले। कितने कम मिले उसको? सैंतीस अंक उसको कम मिले, जो किसके बराबर है? पाँच परसेंट के बराबर। जो उसको मिलने चाहिए थे और जो पास होने चाहिए थे उसमें पाँच परसेंट का डिफरेंस है। तो ये जो सैंतीस है वो क्या है? पाँच परसेंट। पाँच परसेंट की वैल्यू क्या है दोस्तों? पाँच परसेंट की वैल्यू है सैंतीस। तो एक परसेंट की वैल्यू हो जाएगी दोस्तों सैंतीस बटे पाँच। और जब अपन सौ की बात करेंगे तो सौ परसेंट की वैल्यू हो जाएगी सैंतीस बटे पाँच इंटू सौ। पाँच से इसको डिवाइड कर देंगे बीस, बीस से इसको डिवाइड करेंगे पैंतीस दिन सत्तर, चार चौहत्तर, सात सौ चालीस। तो टोटल अंक दोस्तों एग्जाम के कितने थे? कुल अंक दोस्तों एग्जाम के थे सात सौ चालीस। ऑप्शन नंबर डी में है तो ऑप्शन नंबर डी आपको टिक करना है।
इसके बाद में दोस्तों क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि एक परीक्षा में सफल होने के लिए कुल अंक दो सौ छियानवे प्राप्त करना आवश्यक है। पासिंग मार्क है दो सौ छियानवे। एक विद्यार्थी को 222 अंक मिले। क्या हुआ दोस्तों, एक विद्यार्थी को कितने अंक मिले? 222 अंक मिले और 10 परसेंट अंकों से फेल हो गया। तो पास होने के लिए दो सौ छियानवे चाहिए थे, 222 मिले तो कितने कम पड़ गए दोस्तों? उसके चौहत्तर अंक उसके कम पड़ गए। PERCENTAGE में वैल्यू कितनी है दोस्तों? PERCENTAGE में वैल्यू है इसकी दस परसेंट, तो दस परसेंट की वैल्यू है दोस्तों चौहत्तर। सेम दोस्तों पिछले वाले क्वेश्चन पर बेस है, थोड़ा सा बस अंकों को एक अंक को चेंज करके क्वेश्चन को घुमाया है और कुछ नहीं है। तो 100 परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी दोस्तों? 740। तो 740 दोस्तों ऑप्शन नंबर सी में है, तो ऑप्शन नंबर सी को आपको टिक करना है। कुल अंक एक छात्र कितने अधिकतम अंक कुल अंक प्राप्त कर सकता है? कुल अंक प्राप्त करने का मतलब हुआ दोस्तों जो टोटल मार्क है उससे ज़्यादा प्राप्त नहीं कर सकता, तो टोटल मार्क हो गए 740। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 12, एक बड़े बगीचे में 60 परसेंट पेड़ नारियल के हैं। ये दोस्तों आप ध्यान से देखना, इस प्रकार के क्वेश्चंस भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। पूछा मान लिया अपने कि बगीचे में 100 पेड़ है, क्या माना अपने कि बगीचे में 100 पेड़ है, बगीचे में कितने पेड़ है? बगीचे में 100 पेड़ है। उसमें से दोस्तों क्या बता रहा है कि जो नारियल है उसके पेड़ कितने हैं दोस्तों? 60 परसेंट है, तो 60 परसेंट का 100 का 60 परसेंट साठ हो गया। नारियल के पेड़ की संख्या के 25 परसेंट के बराबर आम के पेड़ है। आम के पेड़ कितने हैं दोस्तों? जो नारियल के पेड़ है 60, उनका 25 परसेंट है। नारियल के पेड़ है 60, इनका 25 परसेंट आम के पेड़ है। 25 परसेंट का मतलब दोस्तों मैंने बताया था, 25 परसेंट का मतलब होता है एक बटा चार, तो 25 परसेंट का मतलब होता है एक बटा चार, तो एक बटा चार से साठ को करें कैलकुलेट करेंगे तो ये अपने पास में कितना आ गया दोस्तों? ये अपने पास में आ गया पंद्रह। दोस्तों मैं एक बार फिर से लिखता हूँ, नारियल के पेड़ है अपने पास में साठ, आम के पेड़ हो गए अपने पास में पंद्रह। आगे क्वेश्चन है दोस्तों अपना, आम के पेड़ की संख्या के बीस परसेंट सेब के पेड़ है। अब सेब के पेड़ कितने दोस्तों? बीस परसेंट है। किसका बीस परसेंट? आम के पेड़ों की संख्या का बीस परसेंट। तो इस पंद्रह का अपन को क्या करना है दोस्तों, इस पंद्रह का अपन को बीस परसेंट निकालना है। तो पंद्रह का बीस परसेंट कितना हो जाएगा दोस्तों? तीन हो जाएगा। क्लियर है? बीस परसेंट तो आप निकाल ही सकते हो पंद्रह का नॉर्मली। यदि सेब के पेड़ों की संख्या पंद्रह सौ है, अब बता रहा है कि सेब के पेड़ कितने हैं, सेब के पेड़ है पंद्रह सौ और आपने कितने निकाले? तीन। तो इन दोनों को बराबर करना है। आपने निकाले तीन, क्वेश्चन बता रहा है पंद्रह सौ, तो तीन की वैल्यू पंद्रह सौ होनी चाहिए, तो एक की वैल्यू कितनी होनी चाहिए दोस्तों? पाँच सौ होनी चाहिए। एक की वैल्यू पाँच सौ होनी चाहिए तो सौ PERCENTAGE लेके चले थे, सौ की वैल्यू कितनी होनी चाहिए दोस्तों? पचास हज़ार होनी चाहिए सौ की वैल्यू। कौन से ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर बी में है, तो ऑप्शन नंबर बी को आपको टिक करना है। बगीचे में कुल पेड़ कितने हैं? पचास हजार पेड़ है जो बगीचे में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह, दो वर्ष पहले एक पपीते का पेड़ लगाया गया था। कब लगाया गया था? दो साल पहले लगाया था। यह प्रत्येक वर्ष 20 परसेंट की दर से बढ़ता है। क्या हो रहा है दोस्तों, ये जो पेड़ है वो हर साल 20 परसेंट की दर से बढ़ता है। यदि वर्तमान में पेड़ की ऊंचाई 540 है, पहले साल 20 बढ़ा, उसके बाद में 20 बढ़ा, अब उसकी आयु की ऊंचाई कितनी हो गई? 540 हो गई। तो पेड़ लगाए जाने के समय इसकी लंबाई कितनी थी? तो मान लेते हैं दोस्तों अक्ष थी, आप उसको डायरेक्ट कैलकुलेट कर सकते हो कि मान लिया यदि अपन ने, आप ऐसे भी दो प्रकार से इसको कर सकते हो। यदि मान लिया आपने कि उसकी लंबाई 100 थी तो एक साल बाद में कितनी हो गई दोस्तों? पहले यदि आपने मान ली तो फिर 20 परसेंट बढ़ी लंबाई, 20 परसेंट लंबाई बढ़ी तो फिर कितनी हो गई दोस्तों? 120 हो गई। फिर अगले साल दोबारा 20 परसेंट बढ़ी, तो पहले साल 20 बढ़ी, फिर 20 बढ़ी, तो 120 का 20 परसेंट यदि अपन इसको बढ़ाएंगे तो 24 बढ़ गई, तो 24 बढ़ के कितनी होगी दोस्तों? एक सौ चौवालीस हो गई। एक सौ चौवालीस की वैल्यू जो है वो किसके बराबर है? 540 के बराबर है। अब इसको कैंसिल करेंगे, कैंसिल करेंगे तो मैं इसको चार से कैंसिल कर देता हूँ, चार तीन बारह, छः चौकी चौबीस, इसको मैं चार से कैंसिल करता हूँ तो ये हो जाएगा हमारे पास में चार कम चार, चार तीन बारह, चार पंचे बीस। तीन से कैंसिल करता हूँ तो चार तीन बारह, पाँच तीन पंद्रह पैंतालीस, इसको तीन से कैंसिल करता हूँ बारह, इसको तीन से करता हूँ तो दोस्तों पंद्रह, इसको तीन से करता हूँ तो दोस्तों चार, तो चार बराबर कितना आ गया दोस्तों अपने पास में पंद्रह आ गया। चार बराबर अपन को कितना मिला? पंद्रह मिला। तो एक बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों? पंद्रह बटे चार, और सौ बराबर दोस्तों कितना हो जाएगा, इसके इंटू में सौ लगा देंगे तो ये आ जाएगा अपने पास में पंद्रह बटे चार इंटू सौ। चार से इसको डिवाइड कर कैंसिल करते हैं पच्चीस, पच्चीस इसको पंद्रह से अपन को गुणा करना है तो दो सौ पचास ये एक हो जाएगा और एक सौ पच्चीस ये एक हो जाएगा, दो सौ पचास, तीन सौ पचास, तीन सौ पिचहत्तर, तीन सौ पिचहत्तर है वो इसका सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर बी है। तो दोस्तों ये तो हुआ कि आपने सौ मान लिया, या आप सौ ना मान के यदि अक्ष मान के चलो तो आपने मान ली कि पेड़ की लंबाई सर्वप्रथम अक्ष थी। अक्ष होने के बाद में क्या हुआ दोस्तों, बीस परसेंट बढ़ी तो अगले साल बीस परसेंट बढ़ के कितनी हो गई, एक सौ बीस हो गई। इसके बाद में अगले साल फिर से बढ़ी बीस परसेंट तो इसका भी एक सौ बीस परसेंट हो गई है। तो ये कितना आना चाहिए, ये पाँच सौ चालीस आना चाहिए क्योंकि वर्तमान में पेड़ की लंबाई पाँच सौ चालीस है। अब इसको सोल्व करेंगे तो जीरो से जीरो मैंने कैंसिल कर दिया, तो अक्ष की वैल्यू मेरे पास में आ जाएगी दोस्तों पाँच सौ चालीस इंटू हंड्रेड अपॉन बारह इंटू बारह। क्लियर है, पाँच सौ चालीस इंटू हंड्रेड बारह इंटू बारह। ये थोड़ा सा ऊपर मैं मिटा के जगह कर लेता हूँ यहाँ पर। तो दोस्तों अब इसको कैंसिल करेंगे अपन, यदि मैं इसको छः से कैंसिल करता हूँ तो छः नौ चौवन, और ये हो जाएगा दो, दो से मैं इसको कैंसिल करता हूँ तो ये हो जाएगा मेरे पास में फोर्टी फाइव, चार से फिर मैं इसको कैंसिल करता हूँ तो ये हो जाएगा मेरे पास में पच्चीस, इसको फिर चार आ गया, चार से किया तो तीन, तीन आ गया, तीन से करता हूँ तो पंद्रह, सेम वही आता है दोस्तों, आंसर एक सेम ही आना चाहिए, कोई से मेथड से भी करो आप। पच्चीस इंटू पंद्रह इंटू पच्चीस, तो ये हो गया दोस्तों अपने पास में तीन सौ पिचहत्तर। ऑप्शन नंबर बी में है तो ऑप्शन नंबर बी को आपको टिक करना है, ऑप्शन नंबर जो बी है वो आपके क्वेश्चन का सही आंसर होगा। इसके बाद में दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौदह है अपना। क्वेश्चन क्या बोल रहा है अपना, एक परीक्षा में चौंतीस परसेंट छात्र गणित में और बयालीस परसेंट छात्र अंग्रेजी में असफल हो रहे हैं। तो ध्यान ये देना है दोस्तों आपको, इसको वेन डायग्राम से अपन सोल्व करेंगे। वेन डायग्राम अपन बनाएंगे फेल होने का, किसका बनाएंगे अपन, फेल होने का बेल वेन डायग्राम बनाएंगे, क्योंकि जो गणित के छात्र है चौंतीस वो गणित में फेल हो रहे हैं, बयालीस परसेंट छात्र अंग्रेजी में फेल हो रहे हैं और बीस परसेंट छात्र दोनों विषय में फेल हो रहे हैं। इसलिए अपन जो वेन डाय वेन डायग्राम बनाएंगे फेल का बनाएंगे। तो वेन डायग्राम ऐसे आपको सोल्व करना है। इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, ये जो एक वर एक जो गोला किया है मैंने, जो वर्त बनाया है मैंने, वो है गणित का, किसका है ये, मैथ का है, और दूसरे वाला है दोस्तों इंग्लिश का। क्लियर है। अब दोस्तों इसमें जो ये इस बीच में ऐसा पोर्शन है जो दोनों में मिक्स हो रहा है, वो क्या होएगा, जो ये दोनों विषय में फेल है बीस परसेंट उसका ये गोला है। तो अपने PERCENTAGE में यहाँ पे बात हो रही है तो अपन मान लेते हैं कि जो टोटल था वो सौ था, ये मैथ का हो गया, ये इंग्लिश का हो गया, टोटल अपन ने सौ मान लिया। तो जो मैथ वाले में कितने फेल हो रहे हैं, मैथ में फेल हो रहे हैं दोस्तों चौंतीस, अंग्रेजी में कितने फेल हो रहे हैं दोस्तों, अंग्रेजी में फेल हो रहे हैं बयालीस, और दोनों में मिला के फेल कितने हो रहे हैं दोस्तों, दोनों में मिला के फेल हो रहे हैं बीस। अब दोस्तों मैथ में चौंतीस है और बीस यहाँ पे दोनों वाले में आ गए, तो इधर कितने बचे दोस्तों, चौदह बच गए। और इंग्लिश में दोस्तों बयालीस है, इधर बीस इधर आ ही चुके हैं इस कॉलम में, तो इधर कितने बच गए दोस्तों, बाईस बच गए। तो इस हिसाब से आपको सोल्व करना है। तो टोटल फेल कितने हो गए दोस्तों, चौदह प्लस बीस प्लस बाईस, टोटल फेल हो गए दोस्तों आपके पास में छप्पन। टोटल फेल कितने हो गए दोस्तों, छप्पन। तो यदि दोस्तों आपके पास में जो फेल कैंडिडेट है वो आपके पास में छप्पन हो गए, तो पास कैंडिडेट कितने हो गए आपके पास में चौवालीस। भाई छप्पन फेल है सौ में से, तो पास कितने हो गए चौवालीस। तो चौवालीस का मतलब क्या हो गया दोस्तों, यहाँ पे चौवालीस PERCENTAGE, क्योंकि PERCENTAGE में बात हो रही थी। तो कौन से ऑप्शन को टिक करना है, ऑप्शन नंबर ए को अपन को टिक करना है। ऑप्शन नंबर ए अपने क्वेश्चन का सही आंसर है। चलिए अब अगले क्वेश्चन पर, अगला क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर पंद्रह, आज के इस वीडियो का अपना अंतिम क्वेश्चन है। एक परीक्षा में एक छात्र को उत्तीर्ण होने के लिए अधिकतम अंक के तैंतीस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है। कितने परसेंट अंक लाना अनिवार्य है उसको, तैंतीस परसेंट उसको अंक लाना अनिवार्य है। उसने एक सौ पच्चीस अंक प्राप्त किए, उसने कितने अंक प्राप्त किए, उसने एक सौ पच्चीस अंक प्राप्त किए और चालीस अंकों से फेल हो गया।
125 उसको मिले, 40 उसके कम पड़ गए, फेल हो गया, तो टोटल उसको कितने लेके आता तो वो पास हो जाता। यदि वो एक सौ पैंसठ नंबर लेके आता तो वो पास हो जाता। क्लियर बात है। तो अधिकतम अंक कितने थे? तो दोस्तों इधर बोला गया है कि उसको पास होने के लिए 33% नंबर चाहिए और इधर उसको अपन ने कैलकुलेट करके निकाला कि पास होने के लिए एक सौ पैंसठ अंक चाहिए, तो जो एक सौ पैंसठ है वो 33% है, तो 1% की वैल्यू हो जाएगी दोस्तों एक सौ पैंसठ बट्टे तैंतीस। तैंतीस से इसको डिवाइड करेंगे, ग्यारह तीन तैंतीस, ग्यारह एक पंद्रह, पाँच, तो एक परसेंट की वैल्यू आ गई दोस्तों अपने पास में पाँच, तो सौ परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी अपने पास में पाँच सौ। तो जो टोटल नंबर होंगे एग्जाम के, परीक्षा के टोटल मार्क्स कितने हैं दोस्तों, पाँच सौ है। कौन से ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर बी में है। दोस्तों यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए और अपने साथियों को इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और दोस्तों यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है उसको दबाकर इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। साथ ही दोस्तों जो S B I P O S B I P O pre 2020 को टारगेट करते हुए अपने जो QUANTITATIVE APTITUDE की क्लासेस शुरू की है, ये Monday to Friday, Monday to Friday अपनी ये क्लासेस होती है, तो इनको ज़रूर ज्वाइन कीजिए। फ्री ऑफ कॉस्ट है ये, और इसमें आपको PDF भी प्रोवाइड की जाती है। वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें जाकर आप इसकी PDF भी वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों कमेंट बॉक्स में टाइप करके ज़रूर बताएगा आपको वीडियो कैसा लगा, जो आपको कंटेंट प्रोवाइड करवाया जा रहा है, जो आपको क्वेश्चंस प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं, वो आपको क्वेश्चंस कैसे लग रहे हैं। और इसको इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि आप सभी को इसका बेनिफिट हो सके। और ये SBI PO को लेकर ही अपनी क्लासेज है, लेकिन ये जो IBPS का एग्ज़ाम होता है या RRB का एग्ज़ाम होता है, उन सभी जो, जो बैंकिंग रिलेटेड एग्ज़ाम्स हैं उन सभी के लिए बैंकिंग या इंश्योरेंस जो भी एग्ज़ाम होते हैं, चाहे वो RRB का हो, PO हो, क्लर्क हो, चाहे वो IBPS का PO clerk हो, चाहे वो SBI का PO clerk हो, उन सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसलिए अपने प्रत्येक साथी के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और दोस्तों आपसे फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन समय पर मिलता रहे। Thanks to watching video, all the best.